Hello everyone, myself Hemant, तुम्हारा स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी बिल्कुल फुल कोर्स कंटेंट के साथ, ये नहीं कि एक दो चैप्टर्स पढ़ा के छोड़ दिया सर, पूरा मिलेगा भाई, पूरा मिलेगा, बिल्कुल पूरा मिलेगा। और सर कहां पहुंच चुके थे सर? एक धमाकेदार लेक्चर खत्म किया था, तो आज फिर से धमाकेदार लेक्चर में आया हूं। class 12th की Chemistry sir ji, haloalkane and haloarenes, जिसमें आज अपन देखने वाले preparation of haloalkane from hydrocarbon. From alcohol खत्म कर चुके थे, अब बारी है हाइड्रोकार्बन की। हाँ सर, कहानी थोड़ी गंभीर होती जा रही थी। कहानी ऐसे गंभीर हो रही है क्योंकि पहले अपन ने पहले अपन ने क्या सर क्या लिख रहे हो, प्रिपरेशन देख ली, किससे देख ली सर? अल्कोहल से। अब बारी है किससे सर? हाइड्रोकार्बन से। किससे सर? हाइड्रोकार्बन से। और मजा आएगा सर, टेंशन क्यों लेते हो, इससे क्वेश्चन पक्का आता है सर जी। हाँ वही जो उल्टा मैं बोलता हूं हर बार, एक नंबर पक्के। बस आपको मेरे साथ पढ़ना है, अगर पक्के नहीं तो बात वाली बात, गारंटी। क्या गारंटी एकदम। तो सर आज पढ़ेंगे अपन हाइड्रोकार्बन से, मजा आएगा सर, मजा आएगा, टेंशन की बात मत लो। बस पुराना अगर लेक्चर चमक गया हो तो एक बार चमका हो जाए, एक बार प्रेजेंट हो जाए। और आज अपन चमका देंगे किसको? पूरे <coughs> पूरे हाइड्रोकार्बन को, पूरा इसको चमका देंगे, टेंशन मत लो। ये भी बोलेगा चम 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 चम, वो छम छम था अपना चम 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 है, तभी तो चमकेगा। क्लियर है? और अगर बोले तो प्रतीक सर की भाषा में एक तरफा करवा देंगे, ठीक है। चलिए ओके, तो सर हाइड्रोकार्बन्स की बात करनी है आज, तो बात करनी पड़ेगी सर, आज तो बात करनी पड़ेगी सर। ये आपने इलेवेंथ में भी देखा है, हाइड्रोकार्बन की मदद से अपन ने हेलोअल्केन बनाया है। इसमें एक मैकेनिज्म लगता था, आपने इलेवेंथ में देखा होगा, याद आ रहा है कुछ इलेवेंथ के, कि सारे पाप ही हैं। ठीक है सर, सारे पाप होंगे तो अपन धो देंगे, कोई दिक्कत नहीं। मैंने क्या कहा था, इलेवेंथ की नहीं भी पढ़ी होगी तो भी चल जाएगी, लेकिन थोड़ा समझने में कोशिश ज्यादा करनी पड़ेगी, सब बताऊंगा मैं। हाइड्रोकार्बन से हेलोअल्केन जाने में आपने देखा होगा एक मेथड लगा होगा, पढ़ा होगा आपने, सबने देखा होता है, फ्री रेडिकल मेथड या फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा? हाँ सर कुछ कुछ तो याद आ रहा है, धुंधला धुंधला याद आ रहा है सर, बहुत परेशान किया था इस फ्री रेडिकल ने। मैंने कहा ठीक है, मैंने कहा निपटा देंगे इसको भी। ये पूरा मैकेनिज्म इलेवेंथ में था, इलेवेंथ वालों को मैं ये मैकेनिज्म पढ़ाऊंगा, लेकिन ये आपके इतना काम का नहीं है, ट्वेल्थ में नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ी थोड़ी धुंधली यादें जो हैं उनको ताजा कर लेते हैं। फ्री रेडिकल मैकेनिज्म में तीन स्टेप थी। पहली चेन इनिशिएशन, दूसरी चेन प्रोपोगेशन, और लास्ट तोड़ दो सारी जंजीरों को, खत्म कर दो, चेन टर्मिनेशन। इन तीन स्टेप में अपना पूरा फ्री रेडिकल मैकेनिज्म चला था। पहले तो फ्री रेडिकल बनता है और तैयार करता है चेन इनिशिएशन। पहले फ्री रेडिकल बनता है और तैयार करता है चेन इनिशिएशन कि अब I am ready, अब मैं रिएक्शन को आगे बढ़ा सकता हूं। फिर वो हाथ किसी और के हाथ में जाता है, फिर जब दो हाथ मिलते हैं तो चेन बड़ी होती है, चेन तैयार होती है, चेन बढ़ने का काम करती है, तरक्की की ओर जाती है, जिसको अपन कहते हैं चेन प्रोपोगेशन। क्या कहते हैं सर? Chain propagation. एक टाइम के बाद अपन को जो डिजायर्ड कंपाउंड चाहिए रहता है वो मिल गया, और जब मिल गया तो सर अब बारी आ गई उसको निपटा दो, अब उसको निपटा दो। इसीलिए लास्ट होता है चेन टर्मिनेशन, खत्म खेल पैसा हजम। ये तीन स्टेप आपको देखने को मिलती है। और ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म आपने देखा होगा, ये होता था किसके प्रेजेंस में? सर जी सनलाइट के प्रेजेंस में। किसके प्रेजेंस में? सनलाइट के प्रेजेंस में ये होता था। और यह भयंकर मजा आता था, एक तरफा मजा आता था, बोले तो झकास एकदम। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दुख, कोई दर्द, कोई प्रॉब्लम हो तो बता दीजिए भैया, कोई प्रॉब्लम हो तो बता दीजिए। पक्का यहां तक क्लियर है? आगे बढ़े तो ये तो मैंने आपको पुरानी भूली हुई यादें जिनको ताजा करवा दिया है, अभी देखते हैं अपन। चलो पीछे चलते हैं थोड़ा। अच्छा हाइड्रोकार्बन से पढ़ रहा है, अच्छा अरे अभी बता दिया था यार पहले ही यार। चलिए ये कुछ है, ये देखने वाले हैं <coughs> आज अपन, ठीक है। अब मैं आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूं। वैसे तो जरूरत नहीं थी कि मेरे को मैं अभी आपको बताऊं फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, लेकिन बताना तो पड़ेगा सर, सर बताना तो पड़ेगा, थोड़ा बता दूंगा ना तो चीजें क्लियर हो जाएंगी। चीजें क्या हो जाएंगी? क्लियर हो जाएंगी। अब सुनना, एक एग्जांपल तो दिखाऊंगा मैं आपको। किसके साथ सर? CH4 के साथ। किसके साथ? CH4 के साथ। इसकी रिएक्शन क्लोरीन के साथ, और इसको करवाते हैं अपन H nu या फिर सनलाइट लिख दो, या कभी-कभी आपको यहां पे यूवी भी लिखा मिलेगा। इस पूरे का होने का मतलब यही होता है कि ये लोग अगर मिल गए, ये सब अगर एक साथ आपको कहीं देखने को मिल जाए तो समझ जाना कौन से फेज में जा रहे हैं अपन, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। उस फेज के तरफ अपन चल दिए हैं। किस फेज के तरफ? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के फेज के तरफ अपन चल दिए हैं। रुक जाओ, इसको जरा अपन सही तरीके से बना लें।
ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, इस तरफ अपन चल दिए, जब भी क्लोरीन मिले सनलाइट के प्रेजेंस में हो तो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है। सर रिएक्शन बहुत सुंदर है, आपके ऊपर डिपेंड करता है क्या करवाना है कैसे करवाना है। सबसे पहले क्या होता है सर, सबसे पहले होता है चेन इनिशिएशन। मैंने कहा ना आपको, सबसे पहले होता है चेन इनिशिएशन। सर वैसे तो ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपको, लेकिन सर समझना बहुत जरूरी है। अगर मैं समझा रहा हूं तो समझने की कोशिश करिए। सबसे पहले आता है क्लोरीन भाई, कौन आता है? क्लोरीन। आप जानते हो क्लोरीन जो है वो है Cl2। क्या है सर? Cl2। अब इसकी अगर मैं बात समझूं और तो इसका मतलब कुछ ऐसा ही है ना। हाँ सर बहुत बढ़िया, सीसी सिंगल बॉन्ड, शाबाश शाबाश शाबाश। तो अब अगर आप जानते हो तो सर इसका होता है होमोलिटिक फिजन। क्या होता है इसका? Homolytic fission. अब कुछ लोग कहेंगे सर ये क्या होता है, होमोलिटिक फिजन का क्या मतलब है, हमें थोड़ा समझाओ ना, हमें तो नहीं आता है। मैंने कहा फिजन का मतलब होता है टूटना, तोड़ दो हड्डियां सबकी। अच्छा, इस क्लोरीन का एक इलेक्ट्रॉन, इस क्लोरीन का एक इलेक्ट्रॉन दिख रहा है। होमो का मतलब बराबर तोड़ेंगे भाई, भेदभाव नहीं करने का, मैं इक्वालिटी में बिलीव करता हूं। इसको भी बराबर मारूंगा, इसको भी बराबर। तो इनने कहा तोड़ दो, सारे रश्मे कश्मे से ये इसका बॉन्ड तोड़ दिया। तो ये इलेक्ट्रॉन भाई के पास, उसका इलेक्ट्रॉन भाई के पास। तो देखो क्या हुआ, दिख रहा है? यही कहलाते हैं फ्री रेडिकल, यही कहलाते हैं क्या सर? फ्री रेडिकल। दिख रहे हैं? एक एक इनके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। ये जो है ना, ये ये इनके टकले पे जो बिंदी दिख रही है, इनको कहते हैं अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। और जो पूरी शान से चाह रहे हैं हम पेयर हो जाएं, हम डबल हो जाएं, हमें कोई मिल जाए, हमें कोई सपोर्ट कर दे, हमारे हाथों में भी हाथ आ जाए, ऐसा कुछ ये लोग चाह रहे हैं। इसको कहते हैं फ्री रेडिकल। क्या कहते हैं इनको सर? Free radical. कोई दिक्कत की बात, कोई दुख? तो ये थी चेन इनिशिएशन जिसमें फ्री रेडिकल बन चुका है। अब इसको थोड़ा छोटू सा कर देते हैं। छोटू करना इसलिए जरूरी है, नहीं तो अपन को दिक्कत बहुत होने वाली है, क्योंकि क्या है, तीन स्टेप की रिएक्शन है भाई, तीन स्टेप की रिएक्शन है। तो ये तो अपनी स्टेप नंबर वन हो गई। अब step number two, step number two हमने कहा बढ़िया मजा आएगा। फिर स्टेप नंबर थ्री, ऐसा हम सोच रहे हैं कि यही हो जाएगी, हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं। अब होगा चेन प्रोपोगेशन।
कैसे होगा देखो सर, सर मीथेन को जो आप जानते हो क्या होता है, ऐसा बॉन्ड है उसका, दिख रहा है, दिखा? आप देखना, आप थोड़ा ध्यान से देखना, आप थोड़ा ध्यान से देखना, मैं नीचे वाले हाइड्रोजन की बात कर रहा हूं सर। यहां पर होमोलिटिक फिजन होने वाला है। क्या होने वाला है? होमोलिटिक फिजन। देखो कार्बन के पास अपना इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, हाइड्रोजन के पास अपना चला जाएगा, बस बात खत्म। यही चाहता था कौन? क्लोरीन। यही चाहता था कौन? क्लोरीन। यहां से एक क्लोरीन अंदर आएगा, ये एक अभी वहीं रुका हुआ है, एक रुका हुआ है, एक रुका हुआ है, अभी एक नहीं आ रहा है। देखो आप समझो क्या होगा, ये बेचारा एच बन के निकलेगा, फ्री रेडिकल बन के निकलेगा ना, यहां से एच बन जाएगा एक फ्री रेडिकल। देखो अच्छे से समझाता हूं, ये टूटा तो ये दो चीज देगा, क्या देगा? दो चीजें। देखो एक तो ये कार्बन है, कार्बन के पास तीन हाइड्रोजन है और साथ ही साथ उसके पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ गया, तो ये भी फ्री रेडिकल बन गया, और ये हाइड्रोजन भी क्या बन जाएगा? फ्री रेडिकल बन जाएगा। अब समझो ये फ्री रेडिकल, ये फ्री रेडिकल, हम आप हम साथ साथ हैं, तो भैया ये दोनों तो मिल जाएंगे। कौन दोनों? ये दोनों। लेकिन भाई इस हाइड्रोजन ने इसकी लंका लगा दी, तो ये तो बन गया क्या? HCl प्लस ये क्या बन गया? CH3 dot, CH3 dot. ये अपना फ्री रेडिकल हो गया। ये अब क्या हो गया अपना फ्री रेडिकल। बात समझे? चेन बड़ी करने वाले हैं, चेन प्रोपोगेशन चल रहा है, ये क्या बन गया? फ्री रेडिकल। बात समझ में आई? मीथेन में से हाइड्रोजन और कार्बन का क्या हुआ? होमोलिटिक फिजन। होमोलिटिक से एक हाइड्रोजन का फ्री रेडिकल मिला और एक भैया मिथाइल का फ्री रेडिकल मिला। हाइड्रोजन का फ्री रेडिकल क्लोरीन के साथ मिला के क्या बना लिया? HCl। और भैया ये हम आपके हैं कौन, बेचारे के साथ तो ऐसे ही गुनाह कर दिया। कहता है भैया बड़ी जालिम दुनिया है, CH3 के ऊपर डॉट आ गया जिसको फ्री रेडिकल कहा जाता है। हमने कहा अच्छी बात है, हमने कहा अच्छी बात है, हमने कहा कोई दिक्कत नहीं है, हमने कहा कोई दिक्कत नहीं है। चलो तो ये स्टेप टू को ऐसे अच्छे से लिख देते हैं। मेरे हिसाब से इतना तो दिख रहा होगा, सबको दिख रहा होगा, एक बार मैं चेक कर लेता हूं और ऊपर थोड़ा सरका दूंगा अगर हो सकता है तो थोड़ा सा उसको शायद साइड कर देते। रुक जाओ रुक जाओ, इसको साइड कर देंगे ना अपन उधर। तो जो ये अपनी दिक्कत दे रहा है ये अपना मेन था, इसको यहां ले लेंगे अपन, और ये वाला जो है इसको इधर सरका लेते हैं अपन अपने रेंज में जितना आ सकता है।
आ, आ, इसको थोड़ा सा और अरेंज करते हैं। रुको भाई, रुकना, दो मिनट रुकना, ठीक है? आप टेंशन मत लो, सब मैं आपको पूरा अरेंज करके दूंगा, क्योंकि क्या है आपको अच्छे से नोट्स बनाने का है। अब मुझे देखने दो पहले, दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है? हाँ बढ़िया दिख रहा है, बढ़िया दिख रहा है, बढ़िया दिख रहा है। बस ये वाले को थोड़ा सा मैं बड़ा कर लूं कि ये भी खुश हो जाए, नहीं तो ये भी मेरे को बहुत ताने मारता है, आप जानते नहीं हो भाई, सब बहुत तेज है आजकल। ये मेन था, ठीक है ठीक है, आप तो लिखो। टेरेन टेरेन, ये लो, ये ये अपनी मेन ऐसी रिएक्शन आएगी तो ये पूरा मैकेनिज्म होगा, ठीक है। चलिए स्टेप नंबर थ्री, आ जाओ आ जाओ सर, स्टेप नंबर थ्री पे आ जाओ, खत्म करते हैं। अब स्टेप नंबर थ्री क्या होती है? चेन टर्मिनेशन। अच्छा पता है मैं अभी हेलो अल्केन की बात कर रहा हूं, इसलिए मैं एक ही के बात रोक रहा हूं। अभी ये और आगे चलता ना, एक एक हाइड्रोजन उड़ाता चला जाएगा। हाँ वो तो मैं अभी इस क्लोरीन को वापस लेके आ रहा हूं। आप कौन कौन <coughs> कौन कौन बचा हुआ है वो देख लो। ये क्लोरीन बचा है और ये बचा हुआ है, ले आओ दोनों को, दोनों को प्यार से फुसला के बुला लो, कहना आ जाओ प्लीज। हम्म ये देखो, ओ हो हो, दोनों बोलेंगे आपस में मिल जाते हैं भैया, फ्री रेडिकल है दोनों, अनपेयर्ड है। ये देखो कितना बढ़िया आपका बन गया, चेन रुक गई। यही अपना डिजायर्ड कंपाउंड था जिसको अपन कहते हैं Haloalkanes, Haloalkanes. ये अगर आप चाहते तो भैया ये और आगे जा सकता था, पता है आपको। अभी मैं इसको और आगे लेके जाऊंगा ना, एक एक हाइड्रोजन कम होते जाएंगे और भैया बनता चला जाएगा क्लोरीन पे क्लोरीन। ये है क्लोरोमीथेन, फिर बनेगा डाइक्लोरोमीथेन, फिर बनेगा ट्राइक्लोरोमीथेन, फिर बनेगा टेट्राक्लोरोमीथेन। लेकिन मेरे को अभी सिर्फ Haloalkanes की बात थी इसलिए मैंने यहीं पर रोक दी, नहीं तो ये जो चेन प्रोपोगेशन है ना ये बढ़ाती चली जाती चीजों को। लेकिन अपन को उतना अंदर नहीं जाना है, अपन को यहीं तक रहना था। इसको कहते हैं फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। क्या कहते हैं इसको? Free radical mechanism. जल्दी देखिए इसको, जल्दी देखिए इसको, जल्दी। हो गया, हो गया, चलो अब आगे बढ़ते हैं। समझ में आया फ्री रेडिकल मैकेनिज्म? अब देखो अब अपन को क्या करना है सर, देखिए ये मान लो एक कंपाउंड दे दिया मैंने आपको, ठीक है। इसमें किसकी रिएक्शन? क्लोरीन के साथ, वही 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 सनलाइट एच न्यू, ये दिख रहा है, इस तरीके की चीज है। मतलब ये इनडायरेक्टली फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होना ही होना है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होना ही होना ही हो रहा है। मैंने कहा ठीक है हो रहा है तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है। अब इसमें पता है क्या होगा, इसमें दो तरीके के फ्री रेडिकल बनेंगे। कितने तरीके के? दो तरीके के। आप समझना कैसे सर, एक बार हो सकता है कि ये हाइड्रोजन दे दे, अगर इसका हाइड्रोजन चले जाएगा तो एक फ्री रेडिकल क्या बनेगा, C H three, C H two, C H two और सी एच टू और ये फ्री रेडिकल दिख रहा है। इसके अंदर होमोलिटिक फिजन हो गया, हाइड्रोजन चला गया, हाइड्रोजन चला गया एक सिंगल, तो ये हो जाएगा। या तो कुछ बच्चा बोलता है सर एक और होगा, मैंने कहा क्या होगा, उसने कहा देखो ना सर, सर ये हमारा कोई रिश्तेदार थोड़ी लगता है कि इसी का ही मैं फ्री रेडिकल बनाऊं, मैं तो इसका भी बना सकता हूं, इससे हाइड्रोजन ले लूं। मैंने कहा हाँ ये बात भी है, आ जाओ। तो अगर इसका हाइड्रोजन एक ले लेंगे तो इस पर फ्री रेडिकल आ जाएगा, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? तो एक बच्चा और उठा, कहता है, कहता है सर तो ये थोड़ी कोई मेरा फूफा का चाचा है, है ना, ये क्या हो गया फूफा का चाचा, अरे होगा कुछ, छोड़ो ना, इसको भी तो दे सकता हूं मैं। तो उसने कहा गधे अगर तू इसको दे देगा तो यहां से ये सेकंड नंबर हो गया और यहां से ये सेकंड नंबर हो गया, कंपाउंड तो मैच कर जाएगा ना। हाँ इसीलिए उसने कहा भैया सिर्फ दो ही तरीके के फ्री रेडिकल बन सकते हैं, एक जो और एक जो वालो, बस दो ही बनेंगे, दो के अलावा नहीं बनेंगे। तो उन्होंने कहा फिर कौन आएगा, फिर उन्होंने कहा क्लोरीन आएगा। तो हो सकता है क्लोरीन एक बार यहां जुड़ जाए और एक बार क्लोरीन यहां जुड़ जाए, क्योंकि वहीं जोड़ा था ना, पीछे वाले पे चलो। ये देखो C H three free radical बना था, फिर इसी से तो क्लोरीन जोड़ा था। तो मैं भी तो वही कह रहा हूं, अगर ये फ्री रेडिकल बना है तो क्लोरीन भी तो इसी के साथ जुड़ेगा, जुड़ेगा क्या नहीं? तो मैंने कहा जब क्लोरीन भाई आएंगे, जब क्लोरीन भाई आएंगे तो इसके साथ एक क्लोरीन वाला आ जाएगा, ये दोनों, तो क्या हो जाएगा C H three, C H two, C H two और ये सी एच टू के साथ क्या हो जाएगा सी एल, इसी पे जुड़ गया ना फ्री रेडिकल, खुश हो गया। <coughs> लेकिन अगर ये वाला होता क्या बनता, जल्दी एक बार चिल्ला दो भाई, एक बार चिल्ला दो कमेंट सेक्शन में, कौन सा वाला बनता, नाम बता दो sir, plus C L free radical. अगर ये दोनों मिलेंगे तो sir C H three, C H two, C H के नीचे सी एल और सी एच थ्री, दिख रहा है? एक बार ये कंपाउंड बन सकता है। सब दोनों के नाम अलग है, अंडर एस्टिमेट मत कर देना। इसको कहेंगे कीलोरोब्यूटेन। कहोगे सर अच्छा मानोगे नहीं आप, क्लोरो नहीं है आपका ना, कीलोरो है। मैंने कहा जी बिल्कुल। और इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इसका क्या हो जाएगा सर, पढ़ाई है आपने बहुत जम से, क्या ऑर्गेनिक आ रही है हमको, तो इसका नाम हो जाएगा टू क्लोरो ब्यूटेन। तो सर ये बात याद रखिए, जब भी आपका फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है तो जितनी पॉसिबिलिटीज ऑफ हेलोअल्केन होता है अपन उन सबको ले आते हैं। और मैंने बोला मुझे एक एक ही चाहिए था, मुझे पॉली हेलोजेनिक कंपाउंड नहीं चाहिए था, नहीं तो ये अगर और ज्यादा क्लोरीन आप दोगे तो ये अभी तो सिर्फ क्लोरो, अ, ब्यूटेन बनाए, फिर डाइक्लोरोब्यूटेन हो जाता, ट्राइक्लोरोब्यूटेन भी हो जाता, क्योंकि ये जो हेलो ये होती है कौन सी अपनी ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, ये जब तक चलती रहेगी जब तक हाइड्रोजन जिंदा है, क्योंकि ये पूरे हाइड्रोजनों को निपटा देगा उसके बाद ही चेन को खत्म करेगा। लेकिन आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको बीच में रुकवानी है, क्या करवाना है, क्योंकि टर्मिनेशन अपने हाथ में हमेशा होता है, तो अपन वही वाला काम करते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं, मेरे हिसाब से तो कोई प्रॉब्लम की बात यहां पर नहीं होगी। ठीक है, तो जब भी ऐसा आएगा तो पॉसिबिलिटी अपनी ये दो कंपाउंड की थी, तो ये सब तो मैंने आपको बताया है। फाइनली ये सब कुछ भी नहीं, लिखना चाहो तो लिख लो, लिखना चाहो तो लिख लो, ये इसके बारे में बातें थी और ये वाली बातें इसके बारे में थी। ठीक है, हटा दूं क्योंकि मैं इसको अभी डिजाइन करूंगा सही से। हो गया, हो गया, चलो चलो कर लिया होगा। हाँ देखो अब मैं ये, क्योंकि ये मेरे काम का नहीं है ना सर, मेरे काम का क्या है जो मैं आपको बता रहा हूं अभी। और फिर कुछ लोग ये भी बोलते हैं सर कौन सा फ्री रेडिकल ज्यादा स्टेबल होता है, तो वो भी मैं आपको अभी बता देता हूं, ये भी इलेवेंथ का ही है, ये भी इलेवेंथ का ही है भाई, <coughs> वो भी बता दूंगा मैं, आप चाहोगे तो। मैं हर चीज में रेडी हूं, आप बस बोलिए तो। ये देखिए, देखा, और साथ ही साथ आपका HCl बाहर निकला होगा। <coughs> ये रिएक्शन थी। अब जो आपने फ्री रेडिकल बनाए थे ना, तो अगर चाहो तो आप फ्री रेडिकल की मैं ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी भी लिख सकता हूं, ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी, कौन सा फ्री रेडिकल सबसे ज्यादा स्टेबल होता है भैया, टर्शरी फ्री रेडिकल सबसे ज्यादा, फिर सेकेंडरी, फिर प्राइमरी और सबसे लास्ट में मिथाइल वाला। ये लिख दिया मैंने stability of free radical, stability of free radical, stability of free radical भी मैंने आपको लिख के दे दी। वैसे जरूरत पड़ेगी नहीं आपको, लेकिन फिर भी मैंने आपको लिख के बता दी स्टेबिलिटी ऑफ फ्री रेडिकल कि कौन सा वाला फ्री रेडिकल सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। अब देखो मैं आपको बताता हूं, अभी आपने देखा होगा दो फ्री रेडिकल बने थे, एक तो ये वाला और एक ये वाला। अब समझो ये वाला फ्री रेडिकल कितने कार्बन से कनेक्टेड है, दो, सर उसकी सेकेंडरी होगी। ये वाला फ्री रेडिकल कितने कार्बन से कनेक्टेड है, एक, वो होगा आपका प्राइमरी। सेकंड वाला ज्यादा स्टेबल है कि प्राइमरी वाला? सेकेंडरी वाला कौन सा है, ये रहा सेकेंडरी फ्री रेडिकल जो बना था, ये है कौन सा फ्री रेडिकल जो प्राइमरी बना था, इसलिए ये ज्यादा स्टेबल होता है, इसलिए ये मेजर प्रोडक्ट होता है और ये क्या होता है, माइनर। अब कुछ लोग कहते हैं सर मेजर और माइनर में क्या दिक्कत है, भैया जिसकी क्वांटिटी ज्यादा हो जो हमेशा ज्यादा बने, जो ज्यादा स्टेबल हो, उसको कहते हैं मेजर। और जो कम होता है, जिसकी स्टेबिलिटी कम होती है, जिसकी क्वांटिटी कम होती है, जिसकी कोई बखत नहीं होती, जिसके आगे कोई बात नहीं होती, जिसके आगे कोई काम नहीं होता, उसको अपन कहते हैं माइनर कंपाउंड। उसको अपन क्या कहते हैं? माइनर कंपाउंड। अपन तो यही बोलते हैं, ऐसे ही पढ़ाते हैं, बिल्कुल झमाझम, कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है। तो ये आपकी मेन रिएक्शन थी जो मैंने आपके सामने बता दी है। जल्दी देखो, कोई दिक्कत हो तो बताओ मेरे को। वैसे इतनी जरूरत नहीं थी फ्री रेडिकल मैकेनिज्म की, लेकिन मैंने तो सब ले आया। मेरा काम था भैया कुछ छूटने का नहीं, बाकी तो मैं सब संभाल लूंगा, <coughs> बाकी तो मैं सब संभाल लूंगा। कोई प्रॉब्लम, कोई दुख, कोई दर्द हो तो बता दो, हो तो बता दो। चलो जल्दी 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 बता दो, हो गया? चलो ये देखिए, सेम रिएक्शन थी, वन क्लोरोब्यूटेन बना। कौन बना बेटा? वन क्लोरो, अरे यार ये नटराज वाली बिल्कुल नहीं मानते। वन क्लोरोब्यूटेन, और यह क्या बना? टू क्लोरोब्यूटेन। कोई प्रॉब्लम, कोई दुख, कोई दर्द, कोई पीड़ा नहीं सर। लेकिन बस इनमें यही दिक्कत होती है, जब एक से ज्यादा कंपाउंड बनते हैं, ये कहलाते हैं आइसोमर्स। आइसोमेरिक कंपाउंड्स होते हैं, एक दूसरे से बहुत ज्यादा सिमिलैरिटी रखते हैं। और जब भी आपको मिक्सचर्स मिलते हैं, क्या मिलते हैं? आइसोमेरिक कंपाउंड्स के मिक्सचर्स मिलते हैं, तो सर सबसे बड़ी दिक्कत बस ये होती है कि इनको सेपरेट करने में बहुत प्रॉब्लम आती है, क्योंकि भाई इसको अलग सेपरेट करना पड़ेगा, इसको अलग करना पड़ेगा, तभी तो आप काम कर पाओगे। बस यही सबसे बड़ा दिक्कत है कि इनको सेपरेट करना पड़ता है। यही आप याद रखिए, ऑर्गेनिक का सबसे बड़ा ड्रॉबैक यही होता है। कोई भी रिएक्शन में अगर एक प्रोडक्ट मिल जाए, वन प्रोडक्ट मिल जाए, तो वो बहुत बढ़िया रिएक्शन हो गई, क्योंकि भाई आपको उसमें कुछ सेपरेट आउट नहीं करना है। लेकिन अगर कोई रिएक्शन हुई और उस रिएक्शन में दो या फिर मोर प्रोडक्ट्स मिल गए, तो फिर आपके लिए एक संकट हो जाता है। क्यों संकट हो जाता है? क्योंकि भैया एक बात हमेशा याद रखिएगा, क्या याद रखनी है बात? क्योंकि इन कंपाउंड्स को फिर क्या करना पड़ेगा? सेपरेट करना पड़ेगा, क्योंकि रिएक्शन में आपको कोई ऐसा ही कंपाउंड के लिए तो आपने रिएक्शन कराई होगी, और जब बाद में आपको भैया वो कहते हैं ना कि <laughs> कबाब में हड्डी, तो हड्डी तो निकालनी पड़ेगी। ऐसा थोड़ी गपागप कबाब खा जाओगे हड्डी भी खा जाओगे, भाई वो हड्डी तो सेपरेट करनी पड़ेगी, तभी दिक्कत आती है। तो यही दिक्कत है सबसे ज्यादा ऑर्गेनिक की, लेकिन ठीक है कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए क्या लिखा है, अब mixtures of isomeric mono and polyhaloalkanes is formed. यही हुआ ना, Which is difficult to separate as pure compounds. उनको सेपरेट करने में बड़ी दुविधा हो सकती है। चलो जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी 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 नोट डाउन करो, जल्दी। हटाना तो नहीं है। ये लो एक बार इसका और ले लो स्क्रीनशॉट, जल्दी ले लो इसका स्क्रीनशॉट, ले लिया, जल्दी इसका भी ले लो एक बार स्क्रीनशॉट, जल्दी जल्दी जल्दी। चलो ये वाला भी स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया। चलिए चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं सर, अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं, मजेदार देखते हैं कि क्या होने वाला है। चलिए सर अब आता है सेकंड। अभी अपन ने किससे देखा भैया, किससे देखा अपन ने? अभी देखा था हाइड्रोकार्बन से, उसी में अपन अब देखने वाले हैं अल्कीन से। किससे सर? अल्कीन से। सर मजा आएगा, टेंशन मत लो। अरे यार ये डोम्स वाली नहीं आ रही है, अच्छा आ गई आ गई। अल्कीन से सर। सर जब अल्कीन से बात होगी ना तो बिल्कुल सिंपल है, बहुत इजी है सर, ये तो मेरा फेवरेट है। क्योंकि सर आप तो सबको ही फेवरेट बोलते रहते हो। ठीक है ठीक है ठीक है, चलो सर। अरे यार ये आज छोटी छोटी कैसे हो रही है भाई, बार बार धोखा दे रही है अपन को। फ्रॉम अल्कीन्स, फ्रॉम अल्कीन्स, इससे अपन को बात करनी है। बहुत बढ़िया है, मजेदार है, बोले तो झका झाके। ठीक है चलो आ जाओ। अब क्या होता है अल्कीन्स में अपन सर पता क्या करवाते हैं? एडिशन। अल्कीन्स में क्या करवाते हैं अपन? एडिशन। किसका addition? Addition of, addition of halogen acid. हाँ, किसका ऐड होगा? Addition of halogen acid, like, like example HCl, HBr, HI, इन सबको मैंने आपको बताया था ना, इन सबको क्या कहते हैं? हेलोजन एसिड्स कहते हैं। क्या कहते हैं? हेलोजन एसिड्स। हमने कहा बहुत बढ़िया, तो मजा आने वाला है इस पे तो अपन को बहुत जम के। बिल्कुल <coughs> सर अल्कीन से तो जब भी आप <coughs> जब भी आप बना सकते हो क्या हेलोअल्केन, जब आप एडिशन ऑफ हेलोजन एसिड करेंगे। हमने कहा ठीक है सर, आओ एक एग्जांपल दिखाते हैं आपको, मजेदार एग्जांपल है सर। होता कैसे है ये, ये देखो मैंने आपको ये अल्कीन दिखाया, दिखा, इसके साथ लेट सपोज HCl ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं सर? HCl। और आप बात को समझना, गंभीर तरीके से समझना।
ये H है और ये Cl है। अब क्या होता है सर, आप सब जानते हो, आप सबने पढ़ा है, ये जो क्लोरीन आदमी है बहुत बेकार आदमी है, बॉन्ड लेके भग जाता है, बना लेता है Cl माइनस, और हाइड्रोजन का लेके भग जाता है, हाइड्रोजन बन जाता है H प्लस। क्या बन जाता है? H प्लस। अब ये बहुत परेशान है, H प्लस और Cl माइनस करे तो क्या करे, क्या करे, कैसी ये मुश्किल है, कोई तो बताए। चलो भाई ये बन गया, हमने कहा ठीक है। अब इधर क्या होगा सर, ये दोनों कार्बन कहते हैं भाई अपन को हेलोअल्केन तो बनाना है, जीवन में कुछ नहीं रखा है। <coughs> तो उसने कहा भाई <coughs> सॉरी, उसने ये कहा कि अगर इनको मेरे को जोड़ना है तो मुझे एनी हाउ पहले अपने ऊपर चार्जेस लाने पड़ेंगे प्लस माइनस। तो उसने कहा ये जो नीचे वाला पाई बॉन्ड है ना, या तो तू ले ले या तो मैं ले लेता हूं। उसने कहा यार कोई भी ले लो, कोई भी ले लो, क्योंकि अगर इस पाई बॉन्ड को अगर कोई भी एक एलिमेंट लेता है तो भैया वो दूसरे वाले का एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा। अगर दूसरे वाले का एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो उसके पास ज्यादा इलेक्ट्रॉन आ गए, ज्यादा इलेक्ट्रॉन जब आ जाते हैं तो कौन सा चार्ज आता है, आप सब लोग जानते हो, माइनस चार्ज। हाँ सर, और भाई का चला गया तो भाई के ऊपर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज। आया क्या नहीं आया? तो अब, अब क्या कहानी होने वाली है? कहानी ये होने वाली है कि माइनस को कौन अट्रैक्ट करता है, अपन सब जानते हैं सर, पॉजिटिव, टेरेन टेरेन। और इस प्लस को कौन अट्रैक्ट करता है सर जी, नेगेटिव। यही होगा क्या नहीं होगा? हाँ सर। तो आप थोड़ी देर में देखिए सर, सर हमारी लाइन थोड़ी सी क्लियर हो गई है, कुछ ऐसी लाइनें बन गई हैं, देखो जरा, देखो देखो, ये पुराने आदमी, हाँ हाँ, अब घर में कुछ नए मेहमान आए हैं। अच्छा सर नए मेहमान कौन, जैसे कि, जैसे कि देखिए यहां पर आया हुआ है क्लोरीन और यहां पर आया हुआ है हाइड्रोजन। ये इस मेहमान की बात करता हूं। और अब इसको अच्छे से लिख लो, ये पूरा सी एच थ्री है, ये क्या है सी एच टू और एक जुड़ गया सी एल, ये कंपाउंड बन गया। इसको अपन कहते हैं हेलो अल्केन। क्या कहते हैं सर जी? Haloalkane. कितनी बढ़िया रिएक्शन थी, मुझे बस ये समझाओ क्या तकलीफ थी इस रिएक्शन में जो आप लोग को लगी। मैं कहता हूं कि कुछ भी नहीं था, सिर्फ लगा डाला और झिंगा लाला। ये रिएक्शन आपके सामने हो गई। कितनी बढ़िया रिएक्शन थी फ्रॉम अल्कीन्स। क्या थी सर? From alkenes. जल्दी देखिए, जल्दी देखिए, जल्दी देखिए, जल्दी देखिए। मेरे हिसाब से तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी और होनी भी नहीं चाहिए थी। ये थी फ्रॉम अल्कीन्स। चलो इसमें भी दो टाइप होते हैं सर, अभी मैं आपको बताऊंगा इसमें भी कितने टाइप होते हैं, दो टाइप होते हैं। दो टाइप अपन को इसके अंदर देखने, तभी अपना काम हो पाएगा, नहीं तो अपना काम नहीं हो पाएगा। चलो भैया, चलो चलो चलो, हो गया ये। एक बार पीछे और दिखा देता हूं क्या हुआ। देखिए यही था, देखिए सिंपल सी बात है, alkenes react with halogen acids to form haloalkanes, यही अपनी बात हुई थी, हेलो अल्केन्स। और ये था अपना अल्कीन, अल्कीन की रिएक्शन HX के साथ, तो सर लेट सपोज इसके पास H पहुंच गया और इसके पास X पहुंच गया। ये देखिए ये बन गया alkyl halide which is also known as haloalkanes, which is also known as haloalkanes.
अल्केन्स। क्या बोलेंगे इनको? Haloalkanes. कोई दिक्कत, कोई तकलीफ, कोई दुख और कोई दर्द है क्या? नहीं है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो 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 जल्दी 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 पीछे चलते हैं। इसको स्क्रीनशॉट लो सर, इसमें एक और चीज बतानी है। ठीक है, बढ़े आगे, अब समझना। फ्रॉम अल्कीन्स, फ्रॉम अल्कीन्स, इसमें पहला आता है sir by addition of, by addition of halogen acid, by addition of halogen acid in symmetrical, हाँ सिमेट्रिकल अल्कीन। सर दो तरीके से पढ़ने वाले हैं अपन, एक तो हेलोजन एसिड का ऐड कराएंगे सिमेट्रिकल अल्कीन में और एक कराएंगे अनसिमेट्रिकल अल्कीन में। सर ये कौन है अब, ये कहां से पकड़ के लाते हो आप नई नई चीजें? मैंने कहा यार टेंशन मत लो, पहले तो मैं आपको सिखाता हूं सिमेट्रिकल अल्कीन और अल्कीन क्या होते हैं, अनसिमेट्रिकल क्या होते हैं, ठीक है। अरे बिल्कुल झपाझप है, एक नंबर। अगर नहीं चमके तो बोलना, नहीं चमके तो बोलना। एक क्या है सर? सिमेट्रिकल अल्कीन, और एक क्या है? अनसिमेट्रिकल अल्कीन। यही है। अब समझो सर क्या है अनसिमेट्रिकल, मतलब कि जो एक सा नहीं होगा, लड़ाई झगड़े वाला। मैंने कहा नहीं ऐसा कुछ नहीं। अब आओ मैं आपको अब भी बताता हूं, एक मजेदार बता बात है। डबल बॉन्ड के इस साइड कितने कार्बन है? एक। डबल बॉन्ड के उस साइड कितने कार्बन है? एक। बराबर है क्या नहीं है? इसी को सिमेट्रिकल कहते हैं। अच्छा सर ऐसा कुछ है क्या? एक और दिखाओ। मैंने कहा ये देखो, बस ये जो देख गया देखो, डबल बॉन्ड का है ये रहा, डबल बॉन्ड का है सर डबल बॉन्ड, सर ये रहा डबल बॉन्ड। इस साइड कितने कार्बन है? दुई। उस साइड कितने कार्बन है? दुई। सर क्या कहलाएगा? सिमेट्रिकल। डबल बॉन्ड का है यही, इस साइड कितने कार्बन है? एक। उस साइड कितने हैं? एक। क्या कहलाएगा? सिमेट्रिकल। क्या दिक्कत है? तो बस ये बात याद रखना, डबल बॉन्ड के आइदर साइड अगर सेम नंबर ऑफ कार्बन है, लिख लो, डबल बॉन्ड के आइदर साइड अगर सेम नंबर ऑफ कार्बन हुए तो सिमेट्रिकल होगा। क्या होगा? सिमेट्रिकल होगा।
क्या होगा सर? सिमेट्रिकल होगा। बस ये बात अगर आपको याद है तो आपका काम हो जाएगा। ये मैं आपको ऐसे क्यों लिखवाता हूं, ये हैशटैग इंपॉर्टेंट लाइंस होती हैं सर Chemistry की, हैशटैग इंपॉर्टेंट लाइंस। चमका क्या नहीं चमका? तो सर अनसिमेट्रिकल में क्या होगा? बराबर नहीं होगा, बस। सो सिंपल, सो सिंपल। देखो कैसे, मैं तो आपको बोला ही है सर, मेरा काम है तगड़े तरीके से आपको पढ़ा के बता देने का। ये देखो, दिख रहा है? अब समझो। हाँ हाँ, इस कलर से नहीं समझेंगे। ये डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड के साइड कितने कार्बन है? एक, उस साइड कितने? दो। सर बराबर नहीं है, बराबर नहीं है तो क्या हो जाएगा? अनसिमेट्रिकल। एक और देखो, एक और दिखाते हैं, एक और दिखाएंगे सर, एक और दिखाएंगे, ऐसे में थोड़ी छोड़ देंगे आपको, टेंशन बिल्कुल नहीं लेने का, मैं है ना। ये देखो, अब दिखा, अब देखो जरा, यही है डबल बॉन्ड। डबल बॉन्ड के इस साइड कितने कार्बन है सर? एक दो, उस साइड कितने? एक दो तीन। सर क्या कहलाएगा? अनसिमेट्रिकल। क्या कहलाएगा? अनसिमेट्रिकल। तो भैया डबल बॉन्ड के आइदर साइड अगर नंबर ऑफ कार्बन सेम नहीं है तो अनसिमेट्रिकल, और और अगर सेम है तो क्या कहलाएगा? सिमेट्रिकल। बेटा आज थोड़ा सा लग रहा है कि गले ने पकड़ लिया, इसलिए बहुत ज्यादा खांसी हो रही है, तो थोड़ा सा तो आप लोग एडजस्ट कर ही सकते हो मेरे हिसाब से। हाँ हाँ सर कर लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा। हमने कहा ठीक है ठीक है ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। इतना आप लोग का सपोर्ट ही तो मजा कर जाता है। चलो जल्दी लिख लो फ्रॉम अल्कीन, जल्दी जल्दी, फ्रॉम अल्कीन, जल्दी कर लो जल्दी। हो गया? कोई दिक्कत तो नहीं? कंफर्म हुआ? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? चलो हटा दूं, हटा दूं, चलिए चलिए चलिए, हटा दूं, हटा दूं, हटा दूं ना? हाँ ठीक है सर, हटा दो। हटाए क्यों, आगे बढ़ा देंगे हम तो, आगे बढ़ा देंगे हम तो। ये लीजिए, आप समझो सिमेट्रिकल में हो क्या रहा है सर। सिमेट्रिकल अल्कीन में क्या दिक्कत है? एडिशन में। मैंने कहा कोई प्रॉब्लम नहीं है, पहला पढ़ रहा है, पहला पढ़ रहा है, पहला addition of halogen acid in symmetrical alkene, in symmetrical alkene. अब देखो सर, अभी मैंने आपको सारी चीजें बताई, बताया था ना मैंने अभी आपको कि कैसे जाना है कैसे नहीं जाना है। अब क्या होता है, हर बार मैं आपको प्लस माइनस नहीं बताऊंगा, शॉर्ट तरीके से करवाऊंगा। कैसे? शॉर्ट तरीके से। देखो इसकी रिएक्शन सीधे HCl के साथ, किसके साथ? HCl के साथ। अब आप जानते हो सर, कुछ भी आप कर लो, लेट सपोज ये एक बॉन्ड टूटेगा तो एक वैलेंसी इसकी फ्री, एक इसकी फ्री। वैसे वो टूटता नहीं है, प्लस इसके पास जाता है, माइनस इसके पास जाता है, यही होता है, यही होता है। लेकिन अपन इस तरीके से पढ़ेंगे, बॉन्ड तोड़ा, एक हाथ टूट गया, टूट गया तो भैया दोनों के अलग अलग हो गए। अब एक के पास हाइड्रोजन को पहुंचा दो, ये लो, और एक के पास किसको पहुंचा दो, क्लोरीन को पहुंचा दो। बात एक ही है, लेकिन इस तरीके से क्या होता है, जल्दी हो जाता है। और अपन को पता भी है होना कैसे है, जब सारी चीजें पता है तो कोई दिक्कत नहीं। देखो सी एच थ्री लिखो, फिर इसके पास कौन आया, हाइड्रोजन आया। तो सर सॉरी, पहले तो एक चीज गलती हो गई है। क्या गलती हो गई, ये टू नहीं होंगे, ये वन वन होंगे, क्योंकि एक दो तीन चार ऐसा होगा। अब देखो इसके पास हाइड्रोजन आया तो ये क्या हो जाएगा, सी एच टू। बगल में इसके पास कौन आया, सी एल आया। यही कंपाउंड बनेगा कि नहीं बनेगा? जी हां सर, यही बनेगा, यही बनेगा। इसको कहेंगे अपन टू क्लोरो ब्यूटेन। लेकिन मान लो मेरा मन चेंज हो गया, मेरा मन चेंज हो गया। कैसा मन चेंज हो गया? मैंने कहा यार हाइड्रोजन मेरे को इसको नहीं देना है, लड़ाई है मेरी इससे। मैंने कहा अच्छा फिर किसको देना है? कहता अब मैं हाइड्रोजन दूंगा इसको, इस वाले को। तो फिर भैया क्लोरीन ने बोला ठीक है मैं आगे वाले के पास जा रही हूं, तुझसे भी मेरे से बात नहीं करनी, ये लो। वो यहां पहुंच गई। अभी आपने हाइड्रोजन इसको दिया था तो कंपाउंड ये बना था, अब आपने हाइड्रोजन इसको दे दिया तो कंपाउंड भी दूसरा बनना चाहिए। मैंने कहा हां बनेगा, दूसरा बनेगा। आ जाओ क्या बनेगा देखिए, C H three as it is. इस कार्बन पे कौन आ रहा है? क्लोरीन आ रहा है, क्लोरीन आ रहा है। और इस कार्बन पे क्या आ रहा है? हाइड्रोजन आ रहा है, ओके। और ये देखो, दिखा क्या नहीं दिखा? दिखा, दिखा क्या नहीं दिखा? दिखा दिखा दिखा। मैंने कहा हां सर इसका नाम लिखो। सर इधर से तो तीसरा नंबर आ रहा है लेकिन इधर से दूसरा है, क्या हो जाएगा? टू क्लोरो ब्यूटेन। लो सर बना दिया मैंने अलग से, बना दिया मैंने अलग से, कोई दिक्कत? अबे मूर्ख देखना पहले दोनों को। हाँ सर दोनों तो सेम ही है। ए बाबा रे बाबा, दिया तो कुछ और था, निकला कुछ और, दोनों सेम आ गए। यही तो पावर है सर किसकी? सिमेट्रिकल अल्कीन की। किसी को कुछ भी दे दो, हाँ अगर सिमेट्रिकल अल्कीन है तो भैया कंपाउंड एक ही बनेगा, आपके दो नहीं बनेंगे, आप किसी को कुछ भी दे दो। मैंने कहा ये तो जादू हो गया, हमने तो अलग अलग बांटा है लेकिन रोटी सब्जी दोनों गई, कोई दिक्कत नहीं। तो यही पावर है किसकी सर? सिमेट्रिकल अल्कीन की। आप किसी को कुछ भी दोगे कोई फर्क नहीं पड़ता। एक और दिखाऊं एग्जांपल, एक और दिखाता हूं। मैंने क्या बोला सर, मैं चाहता हूं कि आपको हर एक चीज से सेटिस्फेक्शन रहे। इसको आओ, इसको भी करके देखो, ये आप लोग ट्राई करो, चमका के नहीं चमका? पहले ये वाला बताओ, ये चमका के नहीं चमका? ए, जो, जिसको चमक गया भाई लिख दो एक बार, लिख दो, लिख दो, क्या चमका?
क्या लिखना है? चेम का। ठीक है ठीक है, चलो अब इसकी बारी, बहुत प्यार से करेंगे, मजे से करेंगे। एक बार एच इसको देंगे और Cl इसको देंगे, पहले बॉन्ड तो तोड़ लो रे ये, तो एक इसका फ्री एक इसका फ्री करें। पहले H किसको देना है, इसको देना है, दे दो जरा। दो H ऑलरेडी थे, दो ऑलरेडी थे, एक और आ गए, क्या हो जाएगा CH3। फिर इसके पास दो थे, अच्छा मैं चाहता तो वो वाला भी कर सकता था, ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये बॉन्ड ले लेगा तो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, लेकिन उसमें क्या होता है बहुत टाइम लगता है। लेकिन मैंने आपको तरीका सिखा दिया, अब ये वाला कर लो। चलो अब आ जाओ सर, अब मेरा मूड बदल गया। मैंने कहा यार तुम्हारे मूड का <coughs> बड़ा अच्छा नाटक है। <coughs> उनने कहा अब इसको क्लोरीन नहीं देना, मैंने कहा किसको देना है, तो उन्होंने कहा इसको देना है क्लोरीन, तो हाइड्रोजन इसको देना पड़ेगा। तो मैंने कहा बनाओ भैया कंपाउंड अलग हो जाएगा। तो बच्चे कह रहे नहीं सर आपने अभी सिखाया। मैंने कहा होगा, देखो ध्यान से, क्लोरीन जाएगा उसके पास और इसके पास जाएगा हाइड्रोजन CH3। देखो अलग नहीं हुआ, इधर पे क्लोरीन इधर पे क्लोरीन। कहता है सर हमें मत फंसाओ, हम आपकी सारी ट्रिक जानते हैं, आपने सिखाया है हमको कि आप इसको चेन बनाओगे और आप यहां से वन करोगे क्योंकि इसको छोटा नंबर मिलेगा, तो यहां से नाम आएगा वन क्लोरोब्यूटेन मींस क्लोरोब्यूटेन। और फिर आप जब नीचे वाले में बनाओगे चेन तो यहां से वन टू हो जाएगा, तो यहां से भी क्या मिल जाएगा वन क्लोरोब्यूटेन। तो सर नाम तो सेम आना ही है, नाम तो सेम आना ही है, कुछ भी आप कर लो। तो सर फिर दो बार नहीं लिखेंगे, फिर तो एक ही बार लिखेंगे। सर यही पावर है सिमेट्रिकल अल्कीन की। सिमेट्रिकल अल्कीन में जब भी एडिशन ऑफ हेलोजन एसिड होगा और आपका कोई भी हेलो अल्केन बनेगा, सर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता किसको आपने हाइड्रोजन दिया किसको आपने हेलोजन दिया। ये किसकी पावर है? सिमेट्रिकल की। हाँ अगर अनसिमेट्रिकल होता तो कुछ और हो सकता है, लेकिन जब तक कौन है, जब तक सिमेट्रिकल अल्कीन प्रेजेंट है आपको डरने की जरूरत नहीं है। जब तक ये बॉस है, जब तक ये डॉन है, आप सुरक्षित हैं। लेकिन जब आप जाओगे किसके पाले में, जब आप जाओगे अनसिमेट्रिकल के पाले में, तो वहां पर आपको दिक्कतें फेस करनी पड़ सकती है, वहां आपको लड़ाइयां करनी पड़ेगी। लेकिन सिमेट्रिकल में लड़ाई की कोई जरूरत नहीं। चलो एक बार देख लो जल्दी, एक बार जल्दी देख लो, फिर आगे बढ़ते हैं अपन। जल्दी देख लीजिए एक बार आप। हो गया पक्का कंफर्म? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? अगर हो प्रॉब्लम तो बता दीजिए भाई, वैसे तो मेरे हिसाब से क्लियर है पूरा, पक्का। चलिए एक बार साइड और देख लेते हैं। ले लिया इसका स्क्रीनशॉट, ले लिया पूरा, ले लिया, क्योंकि आप सीधे आएंगे अपन अनसिमेट्रिकल पे। देखो इसको देखो, ये वाला ले लो स्क्रीनशॉट एक बार। अच्छा ये तो ले लिया था, एक बार इसको क्लीन करके ले लो। लो चलिए, तो ये अपनी बात हो गई थी उन अल्कीन के लिए जो सिमेट्रिकल अल्कीन होते हैं। अब बात करने हैं उन अल्कीन के लिए जो होते हैं अनसिमेट्रिकल। हाँ सर, वहां तो बात करनी पड़ेगी। अनसिमेट्रिकल में क्या होगा सर, वहां तो बात करनी पड़ेगी, वहां गंभीर हो सकता है मामला। मैंने कहा अरे हाँ यार, देखो अनसिमेट्रिकल अल्कीन की बात करने वाले हैं, यहां मजा आएगा सर, यहां मजा आएगा। यहां क्या आने वाला है, मजा आने वाला है। क्या करोगे, कैसे करोगे, किस लिए करोगे, तो हमने कहा देखो ना सर, सब देख लेंगे, टेंशन क्यों लेते हो। ये देखो, ये देखो, ये ये देखो, इस तरीके से। अब क्या करा जाएगा सर, क्योंकि अब देखिए हमारा डबल बॉन्ड कहां पर है, यहां पर है। अगर इसका मैं एक बॉन्ड तोड़वाता हूं जैसा अभी तक किया था ये, तो एक ये फ्री और एक ये फ्री, यही होगा। अब हमने क्या पढ़ा था अभी, हाइड्रोजन इसको दे दो सर और क्लोरीन इसको दे दो सर। मैंने कहा दे दो भाई, हमारा थोड़ी कुछ जा रहा है, दो जरा। C H three as it is. अब क्या होगा, सी एच के पास कौन आ रहा है, एच आ रहा है, क्या हो जाएगा बेटा सी एच टू, हाँ हाँ, और ये सी एच टू और इसके पास क्या लग जाएगा सी एल। सर एक कंपाउंड तो ये बन गया। अब मेरी अंतरात्मा ने बोला, अंदर से एक आवाज आई कि नहीं भाई इसके विपरीत काम करेंगे। मैंने कहा ठीक है, विपरीत का मतलब होता है अपोजिट। हाइड्रोजन इसको देंगे सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्लोरीन इसको देंगे। लेकिन मेरी अंतरात्मा कह रही थी क्यों खेल खेल रहा है, अभी तो खेल के देखा था कोई दिक्कत नहीं आई थी जब सिमेट्रिकल था। तो फिर मेरे अंदर से एक आवाज आई, उसने बोला भैया ये अनसिमेट्रिकल है, खेल खेलने में क्या दिक्कत है, आज पता चल जाएगा, पेपर में गलती तो नहीं होगी। मैंने कहा हाँ आ जाओ सी एच थ्री, उसके बाद बीच वाले के पास सी एल गया, फिर ये बगल वाले के पास एच गया सी एच थ्री। हमने कहा ठीक है सर, सर देख लो अब। और मैंने कहा भैया कभी अगर आप कंपाउंड देख के नहीं समझ पाओ तो नाम लिख दो, नाम से क्लियर हो जाता है। तीन कार्बन की चेन है, क्लोरीन फर्स्ट पे लगाए तो इसका नाम हो जाएगा क्लोरो प्रोपेन। क्या नाम हो जाएगा, क्लोरो प्रोपेन। नीचे वाले को अगर मैं ध्यान से देखूं तो सर सेकंड नंबर पे क्लोरो लगाए तो क्या हो जाएगा, टू क्लोरो प्रोपेन। सर इस बार तो स्कैम हो गया हमारे साथ। क्या स्कैम हो गया सर जी, दोनों के नाम अलग हो गए, नाम अलग हो गए तो स्ट्रक्चर अलग हो गए, स्ट्रक्चर अलग हो गए तो मतलब इस बार दो कंपाउंड मिलेंगे, एक मिलेगा भैया ऊपर वाला क्लोरोप्रोपेन, दूसरा वाला मिलेगा टू क्लोरोप्रोपेन। अब बात ये सर दो लोग हैं तो आप भैया किसको सिलेक्ट करें, कौन ज्यादा कौन कम। तो सर ये बात तो कंफर्म है, एक होगा मेजर और एक होगा माइनर। मैंने आपको बताया था मेजर और माइनर में क्या फर्क होता है। सर मेजर कंपाउंड वो होता है जो मेजोरिटी के साथ बनता है कंपाउंड के अंदर, रिएक्शन के अंदर। मान लो सत्तर परसेंट बन जाएगा या तो अस्सी परसेंट बन जाएगा। और माइनर वो कंपाउंड होता है जिसकी क्वांटिटी कम होती है, लाइक बीस परसेंट बन गया या फिर तीस परसेंट बन गया, उसको अपन माइनर कहते हैं। लेकिन ठीक है सर, आपकी बात तो मैं समझ गया कि जब भी मैं अनसिमेट्रिकल अल्कीन में किसी भी हेलोजन एसिड का ऐड कराऊंगा, दो कंपाउंड बनेंगे। बिल्कुल सर, एक बन गया क्लोरोप्रोपेन, एक बन गया टू क्लोरोप्रोपेन। सिमेट्रिकल में ऐसा नहीं हो रहा था, लेकिन सर इन दोनों में मेजर कौन होगा ये बता दो ना सर, ये बता दो ना सर, कैसे बताएंगे? तो सर इसके लिए एक रूल पढ़ा था आपने, आप भूल गए हो, आप लोग भूल गए हो कि रूल पढ़ा था आपने इसके लिए। क्या रूल था सर, क्या रूल था, ऐसा बताएंगे आप? मैंने कहा इस रूल का नाम था मार्कोनिकॉफ रूल। भाई स्पेलिंग देख लीजिएगा मार्कोनिकॉफ की, खतरनाक स्पेलिंग होती है। वैसे टेंशन मतलब कोई ये नहीं पूछता कि कौन सा रूल है मार्कोनिकॉफ, अभी अपन पीछे बता देंगे थोड़ा। मार्कोनिकॉफ रूल आपने इलेवेंथ में पढ़ा हुआ था, बहुत मजेदार रूल था, मानने वाली रूल था, एक तरफा वाला रूल था, बहुत टैलेंटेड रूल था। सर कैसे बताओगे मार्कोनिकॉफ रूल? सर अगर मैं आपको बोलूं तो इसको मैं थोड़ा अपने अंग्रेजी वाले टर्म्स में बताऊं, देसी वाले टर्म्स में, एक लाइन में क्लियर हो जाएगा ये। इसने बोला था, आप लोग वो देखें शिवाजी नारन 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 शिवाजी, उसमें उसने एक लाइन बोली थी, अमीर और अमीर होता जा रहा है और गरीब और गरीब होता जा रहा है। Poor gets poorer and richer gets richer. ये उसने एक लाइन बोली थी, poor gets poorer and rich gets richer. ये चलता आ रहा है मार्केट के अंदर पूरा। अमीर की कोई वो नहीं है, वो और अमीर होता जा रहा है और गरीब यहां पर और गरीब होता जा रहा है। ये बात कही थी भैया किसने? शिवाजी, हमारे शिवाजी महाराज। शिवाजी महाराज वो वाले नहीं, छत्रपति शिवाजी नहीं, अपन बात कर रहे हैं अभी अपने रजनीकांत भाई की। ऐ शिवाजी, देखिए मूवी के नहीं देखिए, बहुत तगड़ी मूवी है। अब इसमें सर क्या है, ये क्या कह दिया आपने पुअर और रिच? सर हमेशा याद रखना, ये जो हाइड्रोजन है ये हमेशा रिच की पहचान होती है। ये रिच वाले लोग हैं, ये थोड़े से तेज लोग हैं, इनसे थोड़ा पंगा कम लेना, ये तेज लोग होते हैं, ये होते हैं रिच। और ये जो क्लोरीन आदमी है ना, ये पुअर आदमी है, दूसरों को भी पुअर कर देते हैं, ऐसे होते हैं। अब बात आती है जिन पे सारी चीजें लगी हैं, आप तो उनको देखिए, ये कार्बन और ये कार्बन, इन दोनों को फोकस करिए पूरी जान से। करा क्या नहीं करा? हाँ सर कर लिया। देखो देखो, ये कार्बन और ये कार्बन, मुझे बस ये बताओ दोनों में से अमीर कौन है? सर अभी आपने बताया कि हाइड्रोजन अमीर की पहचान ही है, तो जिसके पास ज्यादा हाइड्रोजन होंगे वो ज्यादा अमीर, जिसके पास कम हाइड्रोजन होंगे वो गरीब।
तो सर इन दोनों में देखेंगे तो ये वाला ज्यादा अमीर है क्योंकि इसके पास CH2 है। मैंने कहा यस सर, इसको देख ले क्या? मैंने कहा नहीं, उससे छेड़छाड़ मत करना, उसके पास डबल बॉन्ड नहीं था। आपका डबल बॉन्ड जहां टूटेगा आप उन दोनों को देखिए कि उनमें अमीर और गरीब कौन है। तो भैया ये पता चल रहा है गरीब है क्योंकि इसके पास एक हाइड्रोजन है, और ये पता चल रहा है अमीर है क्योंकि इसके पास दो हाइड्रोजन है। फिर आपने क्या लिखा है, अमीर को और अमीर बनाओ, गरीब को और गरीब बनाओ। तो ये जो हाइड्रोजन है उसके पास जाएगा जो अमीर है। अमीर कौन था, CH2, तो इसके पास H आएगा, क्या बन जाएगा, CH3। तो ये देखिए ऊपर वाला जा रहा है CH3, मतलब ये वाला, हाँ। और ये क्या था, गरीब था, गरीब को और गरीब बना दो तो Cl आ जाएगा। सर नीचे वाला, मतलब नीचे वाला कंपाउंड आपका कहलाएगा क्या, क्या कहलाएगा सर, ये कंपाउंड है आपका मेजर और ये कंपाउंड है आपका माइनर। ये है, ये था मार्कोनिकॉफ रूल। जो ये याद रख गया बस बात खत्म। मैंने क्या बोला भैया, ऑर्गेनिक में मैं आपको ऐसी ऐसी चीजें बताऊंगा जिसमें आपका सिंपल सा काम हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप सब जानते हो ये डबल बॉन्ड इसको खींच लेता है, ये नेगेटिव हो जाता है, उस पर उसने पॉजिटिव वाला अटैक कर देता और इसके पास पॉजिटिव रहता है, इजीली अटैक कर देता, बस बात खत्म। कोई दिक्कत की बात ही नहीं थी क्योंकि वहां पर कार्बोकेटाइन बनेगा और कार्बोकेटाइन अपन ऐसा बनाते हैं जो डिग्री ज्यादा हो। अब जैसे देखो इसके ऊपर नेगेटिव आता है, इसके ऊपर पॉजिटिव आता है, इसके ऊपर नेगेटिव क्यों आता, क्योंकि सर अगर इसके ऊपर पॉजिटिव आता तो ये वन डिग्री कार्बोकेटाइन बनता, लेकिन अगर इसके ऊपर पॉजिटिव आएगा तो टू डिग्री कार्बोकेटाइन बनेगा और अपन जानते हैं two degree carbocation is more stable as compare to one degree carbocation. ये बात अपन को देखने को मिलती है। एक बार देख लीजिए भैया, एक बार देख लीजिए, जल्दी जल्दी देखिए, जल्दी, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी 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 जल्दी। चलो एक बार इधर दिखाता हूं, ये देखिए as it is same question है। प्रोपीन की रिएक्शन HBr के साथ, तो ये बन गया एक बार ब्रोमोप्रोपेन और ये बन गया टू ब्रोमोप्रोपेन। मुझे बस ये बताओ दोनों में से आप लोग को बताना है भैया राइट वाला मेजर है कि लेफ्ट वाला मेजर है, जल्दी जल्दी जल्दी, राइट वाला मेजर है कि लेफ्ट वाला मेजर है। कभी आपके पेपर में ऐसा क्वेश्चन आए आप मेजर बना के जाइएगा, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, नहीं मिले तो अपन समझ लेंगे, क्योंकि सिर्फ मेजर की वक्त होती है, माइनर की वक्त नहीं होती है। सर कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको बस एक लॉजिक लगाना है। यही है हमारे डबल बॉन्ड के कार्बन, कौन अमीर है ये बता दो बस। सर ये वाला अमीर है, ये वाला गरीब है, इन दोनों में कौन अमीर है? सर ये वाला अमीर है। तो अमीर को अमीर के साथ मिला दो, गरीब को गरीब के साथ मिला दो। सर इसके पास H जाएगा, CH3 बन जाएगा, और बीच वाले के पास Br जाएगा, ये बन जाएगा, मतलब ये आपका हो जाएगा मेजर और ये हो जाएगा आपका माइनर। कैसे पता चला? अकॉर्डिंग टू कौन सा रूल सर जी? Markovnikov rule. एक बात हमेशा याद रखना, कभी भी हेलोजन एसिड अनसिमेट्रिकल अल्कीन में ऐड होगा और गिब्स पे कुछ भी नहीं है, ये देखो गिब्स पे खाली जगह, जब भी गिब्स पे खाली जगह रहेगी आप ये मान लीजिएगा भैया वहां पर कौन सा रूल लग रहा है, मार्कोनिकॉफ रूल। कौन सा रूल लग रहा है भैया? मार्कोनिकॉफ रूल लग रहा है। कौन सा रूल लग रहा है? मार्कोनिकॉफ रूल लग रहा है। कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, कोई दुख और दर्द वाली बात तो नहीं है? नहीं है सर, कोई दुख और दर्द वाली बात नहीं है। मैंने कहा ठीक है, मैंने कहा ठीक है, जल्दी नोट डाउन करेंगे। अच्छा चमका क्या नहीं चमका? अच्छा चमका क्या नहीं चमका? चमका ना। चलो स्क्रीनशॉट लिया। अब देखो आगे मैं मार्कोनिकॉफ रूल पढ़ाता हूं। ये देखिए, the addition of unsymmetrical reagent such as HX, जानती हैं, to the unsymmetrical alkene occurs in a such a way that the negative part of the adding molecule, negative part बोले तो इसका Br minus, get attached to the carbon atom of the double bond which has a lesser number of hydrogen atom. वो उस कार्बन एटम के पास जाएगा जिसके पास हाइड्रोजन कम है, और वो कौन सा कार्बन होगा? ये वाला। देखो ना, इसके पास कम हाइड्रोजन है, इसके पास ज्यादा हाइड्रोजन है, तो Br किसके पास जाएगा? इसके पास। इसके अकॉर्डिंग Br बीच में जाएगा, ये कंपाउंड बन जाएगा according to Markovnikov rule, according to Markovnikov rule. समझे क्या नहीं समझे? मैं बस वहां पर वी भूल गया हूं, मैं वही बोल रहा था, मेरे को कुछ तो लग ही रहा था, मैं यहां पर एक वी भूल गया हूं बस, मार्कोवनिकॉफ, ठीक है। लेकिन बोलने में वो क्या है, वी आता नहीं है, शायद साइलेंट चला जाता है, लेकिन है मार्कोनिकॉफ रूल। जल्दी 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 नोट डाउन करेंगे, जल्दी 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 जल्दी। ये था मार्कोनिकॉफ रूल, और इसका शॉर्ट ट्रिक क्या बताई मैंने? पुअर गेट्स पुअरर और रिचर गेट्स रिच। हम्म हम्म बस ये याद रह गए, आपका काम हो जाएगा। जिसमें आप जानते हो रिच कौन होता है, रिच कौन होता है भैया? हाइड्रोजन। और पुअर कौन होता है भैया? हेलोजन। ठीक है, जिसके पास भी ज्यादा हाइड्रोजन है वो आपका रिच है, जिसके पास कम हाइड्रोजन है वो आपका पुअर है। तो भैया इस तरीके से अगर बातों को आप याद रखेंगे तो आपके लिए काम बहुत सही हो जाएगा। लेकिन सर इसमें भी एक दिक्कत है। क्या दिक्कत है सर, क्या प्रॉब्लम है? अब तो बढ़िया हो गया। मैंने कहा कुछ ऐसी कंडीशन आ जाती हैं जिसमें अनसिमेट्रिकल अल्कीन अगर हेलोजन एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो इसके विपरीत वाला रूल लग जाता है। विपरीत वाला रूल मतलब ये क्या कहना चाह रहे हो, मतलब मार्कोनिकॉफ रूल का उल्टा लग जाता है कुछ सरकमस्टेंसेस में, कुछ कंडीशंस में। और जब ये उल्टा हो जाता है तो मार्कोनिकॉफ का उल्टा आप खुद समझिए क्या कहलाएगा। मार्कोनिकॉफ का उल्टा मतलब उल्टा मार्कोनिकॉफ, उल्टा मार्कोनिकॉफ को क्या लिखेंगे, anti Markovnikov, anti Markovnikov rule कहेंगे। क्या कहेंगे, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल कहेंगे। क्या कहेंगे, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल। तो हमने कहा ठीक है भैया, कोई दिक्कत की बात है ही नहीं, फिर तो बहुत आसान है और हो भी जाएगा हमारा काम। तो अब ये पढ़ना है कि सर वो कौन सी कंडीशन है जिस कंडीशन पे अपन को कौन सा रूल मिलने वाला है, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल मिलने वाला है। हो जाएगा, टेंशन मत लो। हर केस में मार्कोनिकॉफ है। कब? जब हेलोजन एसिड ऐड हो रहा है किसके साथ, अल्कीन के साथ, और गिब्स पे कुछ भी नहीं है, मार्कोनिकॉफ लगाना कोई अगर रोक के दिखा दे मैं खड़ा हूं, कोई भी रोक के दिखा दे। अब मैं आपको बताऊंगा एंटी मार्कोनिकॉफ कब लगेगा। और सर रूल उल्टा है, मतलब पुअर को अमीर बना देंगे और अमीर को गरीब बना देंगे, बस जो अभी माइनर था वो तब क्या हो जाएगा, मेजर। वो क्या हो जाएगा, मेजर। बस इतनी बात याद रखनी है और कोई भी दिक्कत की बात नहीं होने वाली। चलो जल्दी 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 जल्दी, चलो हो गया। चलो अगला देखेंगे, ये है एंटी मार्कोनिकॉफ रूल, देखा, ये है अपना एंटी मार्कोनिकॉफ रूल। हमने कहा ठीक है भाई, कोई दिक्कत की बात थोड़ी है, कर लेंगे, बहुत इजी है, बहुत इजी है। अब समझो कंडीशन क्या है एंटी मार्कोनिकॉफ रूल की। सर बस दो चीजें देखना, आपका जो हेलोजन एसिड है, कौन है आपका हेलोजन एसिड, वो होना चाहिए HBr, ये कंफर्म है। क्या होना चाहिए सर, HBr, ये पहला रूल। ठीक है सर, तो लेकिन अभी तो मार्कोनिकॉफ में भी HBr था, मैंने कहा रुक तो जाओ, रुक तो जाओ। दूसरा किसके प्रेजेंस में होनी चाहिए सर, हाइड्रोजन परऑक्साइड के, आप परऑक्साइड लिख लो, किसके प्रेजेंस में होनी चाहिए, परऑक्साइड के प्रेजेंस में। ये बात याद रखिएगा, ये बात याद रखिएगा। पहली कंडीशन इंपॉर्टेंट कंडीशन है ये एंटी मार्कोनिकॉफ रूल की। पहली कंडीशन क्या है, हेलोजन एसिड होना चाहिए, कौन सा, सिर्फ HBr। दूसरा किसके प्रेजेंस में रिएक्शन होगी, परऑक्साइड, कोई भी परऑक्साइड हो सर, आप ये मान लो बेंजोइल परऑक्साइड हो चलेगा, हाइड्रोजन परऑक्साइड हो चलेगा, लेकिन बस परऑक्साइड होना चाहिए। परऑक्साइड की लिंकेज आपको पता ही है, ये वाली ये वाली परऑक्साइड की लिंकेज आपको देखने को मिलनी चाहिए। <coughs> अगर ये दोनों कंडीशन है तो सर फिर लग जाएगा अपना अपोजिट या फिर कॉन्ट्राडिक्टरी ऑफ मार्कोनिकॉफ रूल, जिसको अपन कहेंगे भैया एंटी मार्कोनिकॉफ रूल। क्या लग जाएगा? एंटी मार्कोनिकॉफ। जो माइनर था अब वो मेजर बन जाएगा, और जो मेजर था अब वो क्या बन जाएगा? माइनर बन जाएगा। इस रूल को अगर मैं वही आसान भाषा में लिखूं तो वो क्या हो जाएगा, देखिए एंटी मार्कोनिकॉफ रूल को अगर अपन आसान लैंग्वेज में लिख के दें आपको तो सर वही दो पॉइंट्स, पुअर गेट रिचर और रिच गेट पुअर, बस ये काम कर देना, आपका एंटी मार्कोनिकॉफ सफल हो जाएगा। और सर एक बात और आपको समझाता हूं, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल जो है वो जो रूल है वो चलता है फ्री रेडिकल मैकेनिज्म पे, जो मैंने आज जब चालू हुआ था तब आपको समझाया था, उसी पे ही ये चलता है फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के बेस पे। किस पे चलता है? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के बेस पे, उसी पे चल के सारे काम अपन को देखने को मिलते हैं। तो ये सारी चीजें अपन को वहां देखने को मिलती है। चलो फटाफट नोट डाउन कर लो, फिर आगे बात करते हैं जल्दी। चलिए <clears throat> कर लिया नोट डाउन, अब इसको थोड़ा पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको इसको ही बताता हूं, टेंशन मत लो। Anti Markovnikov rule, opposite of Markovnikov rule, the addition of HBr to propene in the presence of the organic peroxide, देखिए परऑक्साइड कंपलसरी है, takes place contrary to Markovnikov rule. देखिए सेम चीज हो रही है, अभी इसको रिएक्शन को दिखाएंगे। देखिए इसको लाने वाले साइंटिस्ट का नाम था खराश, इसीलिए इसको खराश इफेक्ट के नाम से भी जाना जाता है। किसको? This effect is also known as Kharasch effect. और किसके प्रेजेंस में आ रहा है? परऑक्साइड के इफेक्ट में, इसलिए इसको this effect is also known as peroxide effect. कौन सा मैकेनिज्म होता है? Free radical mechanism. कौन सा होता है सर जी? Free radical mechanism. ये बात आपको हमेशा इसके अंदर याद रखनी है। ये तो अपना मार्कोनिकॉफ था, अब समझिए इस बात को। अब बात करते हैं अपन एंटी मार्कोनिकॉफ की। सर दोनों सेम कंपाउंड से है, कुछ भी अलग नहीं बनना है, सब सेम है, कंपाउंड भी वही ले रहा हूं, सब कुछ सेम ले रहा हूं, बस जो रूल पढ़ाया है वो याद रखिएगा। ये देखिए बस एचबीआर में ही आएगा ये केस, ठीक है, एचबीआर इंपॉर्टेंट है, बाकी कोई और हो नहीं लगेगा, चाहे फिर परऑक्साइड क्यों ना आ जाए, फिर मार्कोनिकॉफ बस। और यहां मैंने ले लिया परऑक्साइड, या तो हाइड्रोजन परऑक्साइड हो सकता था या बेंजोइल, आपको उससे लेने देने की कोई दिक्कत नहीं है। बस रूल क्या पढ़ाया मैंने ये बताओ, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल क्या पढ़ाया मैंने कहा भाड़ में गया सारा, बस याद रखो पुअर gets richer और रिच गेट्स पुअर। जो इसको लगा गया उसके लिए लाइफ झिंगा लाला। बस अब देखो सर, ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा। सर अमीर कौन है दोनों में से? सर ये अमीर है। अमीर को क्या बनाने का है? गरीब। और गरीब कौन होता है? बीआर होता है। चलो निपटाओ बीआर को इधर। और ये कौन है सर? सर ये तो अमीर है, सॉरी ये तो गरीब है। गरीब को क्या बनाना है? अमीर बनाना है। ये हम चाहते हैं भाई हमारे देश में। तो अब देखिए क्या बनेगा, सी एच थ्री, और क्या बनेगा, सी एच के पास एच जाएगा, क्या बन जाएगा सी एच टू, फिर क्या बनेगा C H two B R. Sir देखिए इस बार ये मेजर होगा। अगर मैं इसमें मार्कोनिकॉफ लगाता तो ये माइनर होता, लेकिन एंटी मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग ये क्या है, मेजर है। क्या है सर? मेजर। और जो दूसरा बनाया था, जो दूसरा बनाया था, दूसरा भी आप अगर ट्राई करोगे बनाने का तो वो माइनर होगा। ये, ये क्या है आपका? माइनर है। ये क्या है आपका? माइनर है सर। ये माइनर केस है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये कौन सा केस है? ये माइनर केस है आपका। जल्दी, ये कौन सा केस है? ये माइनर केस है आपका, देख लीजिए एक बार। ये होता है आपका एंटी मार्कोनिकॉफ रूल। भैया दो नाम है इसके, एक तो खराश इफेक्ट और इसी को अपन कहते हैं परऑक्साइड इफेक्ट। बस आपको याद क्या रखना है सर? सर कुछ पॉइंट्स हैं, इसको परऑक्साइड इफेक्ट कहते हैं, खराश इफेक्ट भी कहते हैं, मैंने अभी आपको बताया। दूसरी बात, ये कौन सा मैकेनिज्म फॉलो करता है? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, वही टूटने वाले फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। और जस्ट अपोजिट होता है किसके भैया? मार्कोनिकॉफ के। ये लिखा हुआ है, पुअर को गरीब, सॉरी पुअर को गरीब बना दो, <laughs> मैं भी क्या कह रहा हूं, गरीब को अमीर बना दो और अमीर को गरीब बना दो। ये है एंटी मार्कोनिकॉफ। और मार्कोनिकॉफ था गरीब को गरीब, अमीर को अमीर। <coughs> सॉरी, चलो जल्दी नोट डाउन करो और याद रखना एंटी मार्कोनिकॉफ के लिए कंडीशन है। क्या कंडीशन है भैया? ये व्यक्ति होना चाहिए और ये भी होना चाहिए। अगर इसकी जगह आपने एच एफ ले लिया या एच सी एल ले लिया या एच आई ले लिया, हाँ पॉसिबल नहीं है एंटी मार्कोनिकॉफ। एंटी मार्कोनिकॉफ में क्या चाहिए? HBr combination with peroxide, HBr combination with peroxide, तभी काम मुमकिन है, नहीं तो काम मुमकिन नहीं है। फिर तो आप बैठे रहोगे और कुछ नहीं हो पाएगा, बस बैठ के सोचते रहोगे। तो ये बात को बिल्कुल भी याद रखना है। चलिए चलिए भैया, इस पे एक आध बार क्वेश्चन आ चुका है बोर्ड्स में, मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वाले लेक्चर में कैसा क्वेश्चन आता है। बहुत इजी सा क्वेश्चन दूंगा, मैं खुद दूंगा आपको क्वेश्चन, टेंशन की बात नहीं लेना है, बस बस टेंशन की बात नहीं लेना, मैं हूं ना, हो जाएगा।
हो जाएगा भाई, हो जाएगा, टेंशन नहीं लेना है। चलो जल्दी करो, पुअर गेट्स रिचर और रिचर गेट्स पुअरर। लिख लिया, स्क्रीनशॉट लिया, चलो आगे आ जाओ। अब ये हो गया, ये भी ले लिया था। ये देखिए प्रोपीन था, प्रोपीन की रिएक्शन एचबीआर के साथ क्या बना, वन ब्रोमो प्रोपेन, यही मेजर है। पीछे से ही मैच करो, वन ब्रोमो प्रोपेन वो मेजर है, दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं। इसका स्क्रीनशॉट भी लो, जल्दी जल्दी लो इसका स्क्रीनशॉट। चलिए ये देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, इन केस ऑफ HCl, ध्यान से देखिए, in case of HCl the HCl bond is stronger, bond stronger होता है 430.5 kilojoule than the HBr bond. HBr bond कितना होता है 363 किलोजूल पर मोल। मतलब अगर मेरे को HBr का बॉन्ड तोड़ना है तो कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी, 363। लेकिन अगर मेरे को HCl का बॉन्ड तोड़ना है तो कितनी देनी पड़ेगी, 430। इसका मतलब ये कि N is not cleavage by the homolytic fission to form the free radical, इसलिए HCl का होमोलिटिक फिजन नहीं हो पाता है। In case of HI, HI bond is weak and the iodine free radical combines to form iodine molecule. अब बात को समझो क्या होने वाला है। सर HCl तो जल्दी टूट नहीं रहा है, HCl जल्दी टूट नहीं रहा है क्योंकि उसका बॉन्ड कैसा है, स्ट्रॉन्ग है। क्या है सर, स्ट्रॉन्ग है। तो उसके अंदर कौन सा क्लीवेज नहीं हो पा रहा है, उसके अंदर होमोलिटिक फिजन नहीं हो पा रहा है। कौन सा नहीं हो पा रहा है, होमोलिटिक फिजन। होमोलिटिक फिजन आपको याद है ना, अपन ने पढ़ा था। होमोलिटिक फिजन का मतलब होता है बराबर टूटना, जैसे कि HCl है तो अपन ने पढ़ा था एक इलेक्ट्रॉन ये, एक इलेक्ट्रॉन ये, अगर दोनों बीच में से ऐसे टूट जाएंगे तो H के ऊपर एक ऐसा आ जाएगा और एक Cl के ऊपर एक ऐसा आ जाएगा। ये दिख रहा है, इसको कहते हैं होमोलिटिक फिजन। लेकिन ये क्यों नहीं हो पा रहा है, क्योंकि ये बॉन्ड स्ट्रांग है और इसकी जो बॉन्ड एंथैल्पी है वो बहुत ज्यादा है। कितनी है, 430 किलो जूल। तो इसको तोड़ पाना थोड़ा सा असंभव हो रहा है। क्या हो रहा है, असंभव हो रहा है। हमने कहा अच्छी बात है। और वहीं अगर मैं दूसरी जगह देखूं आयोडीन का, वही मैं दूसरी जगह देखूं आयोडीन का, तो इसका बॉन्ड बहुत ज्यादा वीक है, इसका बॉन्ड बहुत ज्यादा वीक है। और जब वीक है तो ये फट से टूटेगा, होमोलिटिक फिजन, ये बनाएगा H का फ्री रेडिकल और I का फ्री रेडिकल। लेकिन ऐसे एक और मॉलिक्यूल भी होंगे, ऐसा थोड़ी कि आपने एक ही मॉलिक्यूल को तोड़ा होगा, हाँ हाँ ऐसे और भी मॉलिक्यूल होंगे। HI होगा, ये भी फट से टूटेगा, ये भी H का फ्री रेडिकल और ID का फ्री रेडिकल। अब ये आयोडीन और ये आयोडीन आपस में कहेंगे चलो आओ, चलो नयन लड़ाए नयन नयन लड़ाए, और ये दोनों मिलके क्या बना लेंगे, I2। तो इसमें फ्री रेडिकल नहीं बच रहा है। तो यही हो रहा है, एक का बॉन्ड बहुत स्ट्रांग है, एक का बॉन्ड बहुत वीक है, तो दोनों में फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होने में बहुत तकलीफ आती है। इसीलिए एंटी मार्कोनिकॉफ रूल, इसीलिए एंटी मार्कोनिकॉफ रूल में दिक्कत यही आ रही है।
कि एंटी मार्कोनिकॉफ रूल सिर्फ कब लगता है, जब सिर्फ एक ही व्यक्ति हो एचबीआर, क्योंकि इसके अंदर फ्री रेडिकल सबसे बढ़िया होता है। और यह भी कब होगा, जब किसके कॉम्बिनेशन होगा, परऑक्साइड। तो बस एक चीज याद रखो, अगर ये कभी दिख जाए दोनों, ये दोनों आपको कभी दिख जाए, ये इंपॉर्टेंट है साथ में, तो आंख बंद करके वहां क्या लगा देना, एंटी मार्कोनिकॉफ। और अगर ये दोनों साथ में ना दिखे, अकेला एचबीआर मिले, पकड़ के एक थप्पड़ा देना और कहना चल मार्कोनिकॉफ। अगर इन परऑक्साइड के साथ एचसीएल भी लगे तो भी एक थप्पड़ मारना, बोला चल मार्कोनिकॉफ। अगर एचआई भी दिखे परऑक्साइड के साथ, थप्पड़ मार के देना, कहना चल मार्कोनिकॉफ रूल। एंटी मार्कोनिकॉफ की सिर्फ एक ही कंडीशन है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन, और कोई नहीं, और कोई नहीं। देखिए, combine to form iodine molecule instead of adding across the double bond. वो डबल बॉन्ड से बात ही नहीं करना गया, अपने में ही घर घर खेल लिया। और इधर पे अगर बात करी तो इधर तो भैया घर घर खेलने की बात ही नहीं, क्योंकि बॉन्ड बहुत स्ट्रांग था, होमोलिटिक फिजन हो ही नहीं पा रहा था। यही कंडीशन होती कि एंटी मार्कोनिकॉफ में हमेशा सिर्फ एचबीआर होता है। कौन होता है सर? एचबीआर होता है, और कोई भी नहीं होता है, सिर्फ एचबीआर होता है। और वो भी किसके साथ? परऑक्साइड के साथ। इसीलिए इस इफेक्ट को परऑक्साइड इफेक्ट भी कहा जाता है। एक बार देख लीजिए, इसके कई क्वेश्चंस कराऊंगा मैं अगले वाली क्लास में, उसमें आपको मैं बताऊंगा कैसे होंगे इसके क्वेश्चंस और कितने मजेदार होंगे इसके क्वेश्चंस। मजा आएगा सर, मजा आएगा। चलिए जल्दी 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 नोट डाउन करिए, जल्दी जल्दी जल्दी। <clears throat> लिख लिया, स्क्रीनशॉट ले लिया। तो यहां से कुछ बातें हैं जो मेरे को आपको बतानी है, चलिए फटाफट नोट डाउन करिए। हो गया पक्का? अब एक बात सुनेंगे, ये इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले जल्दी। लिया? चलो एक लास्ट चीज अपन ने आज पढ़ी, दो चीजें, मार्कोनिकॉफ रूल, जिसमें अपन ने क्या देखा कि सर किसी भी हेलोजन एसिड को आप किसी भी अल्कीन के साथ, एसिमेट्रिकल अल्कीन के साथ, एसिमेट्रिकल अल्कीन के साथ अगर ऐड कराओगे तो कौन सा रूल फॉलो होता है? मार्कोनिकॉफ रूल। और मार्कोनिकॉफ रूल क्या था? जल्दी बोल दो भाई, जल्दी बोल दो, चमका के नहीं चमका? पुअर गेट्स पुअरर और रिच गेट्स रिचर। इससे आपको कौन सा प्रोडक्ट मिल जाएगा? मेजर।
और इधर क्या है, कौन से हेलोजन एसिड होने चाहिए सर? सब चलेंगे, सब चलेंगे। HCl, HBr, HF बहुत कम यूज होता है क्योंकि बॉन्ड बहुत स्ट्रांग होता है। HI कोई भी आ जाए सर सब में चल सकता है ये, सब में। लेकिन अगर, अगर और मगर, यदा कदा और सर्वदा एंटी मार्को रूल की अगर मैं बात करूं सर ध्यान से देखिएगा, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल की अगर मैं बात करूं तो उसमें जो आपका हेलोजन एसिड होगा प्लस अनसिमेट्रिकल अल्कीन होगा और गिव्स पे होगा अपना परऑक्साइड। ये कंडीशन है। कौन होगा सर? परऑक्साइड। ये कंडीशन है। कौन होगा सर? परऑक्साइड। और एक और कंडीशन है, इधर जो हेलोजन एसिड होगा वो अनिवार्य है, कौन का होना? HBr का। अगर ये दो चीजें हुई तभी मार्कोनिकॉफ काम करेगा, नहीं तो मार्क-, एंटी मार्कोनिकॉफ काम करेगा, नहीं तो एंटी मार्कोनिकॉफ काम नहीं करेगा। और अगर ये दो कंडीशन होती है तभी रूल फॉलो करेगा। कौन सा रूल? पुअर गेट्स रिचर और रिच गेट्स पुअर। ये वाला रूल, ये वाला रूल कब? एंटी मार्कोनिकॉफ पे। और ये वाला रूल कौन सा? मार्कोनिकॉफ पे। दूसरी बात, इस पर मैंने आपको बताया कौन सा मैकेनिज्म दिखाता है, जल्दी एक बार कमेंट सेक्शन में फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। कौन सा सर? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। किसके इफेक्ट में आया? परऑक्साइड के इफेक्ट में, इसलिए इसको परऑक्साइड इफेक्ट। लाने वाले साइंटिस्ट का नाम था खराश, इसलिए खराश इफेक्ट भी। ये चीज, ये है कहानी जो अपन ने आज देखी, किसकी? परऑक्साइड, सॉरी मार्कोनिकॉफ और एंटी मार्कोनिकॉफ की। और इंपॉर्टेंट कहानी है सर, इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, और पता भी होनी चाहिए आपको। अगर ये चीज नहीं पता है तो बहुत दिक्कत फेस अपन को करनी पड़ सकती है। चलो जल्दी नोट डाउन करेंगे, इजी सी चीज थी जो मेरे को आपको बतानी थी। चलो आप कंक्लूड करेंगे, वीडियो वाइंड अप करने वाले हैं, जल्दी नोट डाउन करिए, जल्दी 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 जल्दी। चलिए कर लिया नोट डाउन, कोई दिक्कत तो नहीं है? तो सर ये तो हो ही गया है, बस समझ जाइएगा सर, मार्कोनिकॉफ रूल हर जगह बस क्या नहीं होना चाहिए, एचबीआर और परऑक्साइड, ठीक है। क्या होता है Markovnikov? Poor gets poorer, richer gets richer, ठीक है। चमका एक बार लिख दो। अब आते हैं एंटी मार्कोनिकॉफ। जब होगा एचबीआर और परऑक्साइड तभी लगेगा anti Markovnikov, which is poor gets richer और रिचर गेट्स पुअर। कितना सिंपल रूल था। इसके क्वेश्चन है लेकिन आज नहीं है, पूरी पोल आज नहीं खुलेगी, कुछ पोल कल भी खुलेगी। तो भैया लेक्चर में मजा आया हो तो एक बार थम्स अप जरूर दिखा दे, एक बार जरूर लिख दे सर चमक गया, बोले तो चमका, क्या सर चमका। और एक बार प्रतीक सर के स्टाइल में, एक तरफा टॉपिक था सर, एक तरफा टॉपिक था। कल के लेक्चर में आपको यह फायदा होने वाला है कि इसके कुछ क्वेश्चंस लेके आऊंगा और एक हेलोजन एक्सचेंज का टॉपिक है और फिर इसके बाद इसकी प्रिपरेशन खत्म हो जाएगी। मैंने कहा ना फुल तेजी में लगे हुए हैं, बस आप लोग लगे रहिए साथ ही साथ। कोई दिक्कत तो नहीं, कोई दुख तो नहीं, कोई दुविधा तो नहीं? अगर दुविधा दुख ये सारी चीजें हो तो मुझे थोड़ा बता दो, अपन निपटा देंगे, सब कुछ निपटा देंगे, फाड़ देंगे एकदम, कोई दिक्कत की बात नहीं आने वाली है। चलिए करें आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलो सर आगे बढ़ जाते, लो बढ़ गए भैया आगे, खत्म खेल, क्या कर सकते हैं हम। तो सर मैं कमर कस के बैठा हूं, क्या आप तैयार हैं? मैं पढ़ाने के लिए रेडी हूं, क्या आप पढ़ने के लिए रेडी हैं? सर अगर सारी चीजें आज नोटबुक में बढ़िया तरीके से लिख लीजिएगा, पेन कॉपी पेंसिल लेके बैठे होंगे, मेरे को पता है, है ना, इतना तो मैं मान के चलता हूं। सारी चीज आज जो पढ़ाई सब समझ में आई क्या नहीं आई, एक बार कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा सर कि पढ़ाया हुआ मक्खन की तरह समझ में आ गया। अगर नहीं आया हो तो वहां लिख देना, कल के लेक्चर में आऊंगा तो थोड़ा सा खींच लूंगा, मैं सबके कमेंट देखता हूं, ये टेंशन मत लो। जब आप लोग लिखते हैं ना सर मजा आ गया, बेस्ट पढ़ाया है, ये पढ़ाया है, कमेंट नहीं करता हूं लेकिन मजा आता है यार कि देख के कि हाँ बच्चे लोग बोल रहे हैं कि सर अच्छा चल रहा है, बढ़िया लग रहा है, मजा बढ़िया आ रहा है, इस तरीके की चीजें होती है तो थोड़ा सा बेस्ट लगता है। क्या लगता है? बेस्ट लगता है। चलिए तो भैया बस खत्म करिए, पढ़ते चलिए। आज के लिए इतना ही, जुड़े रहिए मेरे साथ और Magnet Brains के साथ। आपको जल्द से जल्द नेक्स्ट लेक्चर प्रोवाइड होगा, सेम टीम सेम जगह, कल ही आके मिलना है और फिर अपन आगे करेंगे इसको आगे, ठीक है। चलिए okay, thank you so much.